हेलो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में। आज के सेशन में हम देखेंगे कुछ सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स को देखेंगे, उनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं, वो कैसे दिखते हैं, और उनके पिक्चर से हम ये भी देख सकेंगे कि अगर आप उन वीडियो उन इंस्ट्रूमेंट्स को कभी कहीं देखते हैं आपके किसी प्रैक्टिकल में या कहीं भी, अगर आपसे कोई पूछता है तो आप उन्हें बता पाएंगे, ईजिली देख कर आइडेंटिफाई कर पाएंगे। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा आता है Adson thumb forceps. It is used for holding and manipulating delicate tissues. हमारा जो एडसन थंब फोर्सेप होता है, इसको हम डेलिकेट टिश्यूज जो बॉडी के होते हैं उनको होल्ड करने के लिए ड्यूरिंग सर्जरी या किसी जैसे कोई वुंड हो गया उसको क्लीन करने के लिए उस टाइम पे हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे हम पिक्चर में देख सकते हैं, हमारा ये फोर्सेप होता है, इसका जो अपर पार्ट होता है वहाँ पे हम देख सकते हैं टूथ पार्ट है, मतलब यहाँ पे एक तरफ पे दो टूथ, एक तरफ पे सिंगल टूथ प्रेजेंट होता है। ठीक है, इसे हम बोलते हैं एडसन थंब फोर्सेप। इसको देख के आप कहीं भी आइडेंटिफाई कर पाएंगे। अगला आएगा Allis tissue forceps. It is used for grasping organs and slippery और डेंस टिश्यूज ड्यूरिंग इलेक्ट्रोसर्जरी। हम एलिस टिश्यू फोर्सेप जो होता है इसका हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रोसर्जरी के ड्यूरिंग में। वहाँ पे जो टिश्यूज़ होते हैं बॉडी के जो स्लिपरी बहुत ज़्यादा होते हैं उनको होल्ड करने के लिए, ग्रास्प करने के लिए यूज़ करते हैं। हम स्लिपरी इसलिए मेनली स्लिपरी जो टिश्यूज़ होते हैं उसमें इसको इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि जिसका जो अपर पार्ट होता है वो टूथ रोड होता है, तो इसमें जो टिश्यूज़ होते हैं वो ग्रास्प इजीली हो जाते हैं और स्लिप नहीं होते हैं, इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं। इसे बोलते हैं एलिस टिश्यू फोर्सेप। अगला आएगा vulsellum. Used in gynaecological examination to hold the cervix. It is similar to Allis forceps except they are very long. हमारा जो वल्सेलम होता है ये हमारा जो एलिस टिश्यू फोर्सेप होता है उसके जैसा ही सिमिलर होता है, बस फर्क इतना है कि ये थोड़ा मतलब एंड पार्ट इसका जो होता है ऊपर का वो कर्व्ड होता है और ये बहुत एलिस टिश्यू फोर्सेप से लॉन्ग होता है। बस इतना सा डिफरेंस है कि लॉन्ग होता है थोड़ा और कर्व्ड होता है। ये, ये हमारा मेनली जब हम गायनेकोलॉजिकल एग्जामिनेशन करते हैं वहाँ पे हम सर्विक्स को होल्ड करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, अगला हमारा है artery forceps. Used grasping, compressing and holding the end of an artery during ligation. Artery forceps का हमारा जो पार्ट होता है वो हमारा जो होता है वो हमारा देख सकते हैं हम ये टूथड होता है, मतलब इस हम आर्टरीज को होल्ड करने के लिए इसको यूज़ करते हैं क्योंकि जब हम इससे आर्टरी को प्रेस करते हैं वहाँ पे ब्लड सप्लाई टोटली ब्लॉक हो जाती है, जिससे कि हम इजीली लाइगेशन प्रोसेस को कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा हो गया आर्टरी फोर्सेप। अगला आएगा हमारा right angled artery forceps. To isolate, encircle and ligate vessels और ducts, specially those present in depth.
हम देख सकते हैं हमारा जो आर्टरी फोर्सेप है हमारा सिमिलर, जैसे इसका भी जो एंडिंग पार्ट होता है ये हमारा टूथ होता है, लेकिन ये जो स्टार्टिंग इसका जो इसका एंडिंग पार्ट है वो हम देख सकते हैं ये थोड़ा कर्व्ड है, उसे हम बोलते हैं, इसलिए हम बोलते हैं इसे राइट एंगल आर्टरी फोर्सेप। और ये हम मेनली यूज़ करते हैं जब किसी डेप्थ मतलब बॉडी के इंटरनल में बहुत ज़्यादा डेप्थ में कोई ऑर्गन्स है उन्हें हमें होल्ड करना है या उनको आइसोलेट करना है, तो उसका मेनली यूज़ करते हैं। अगला हम देखेंगे Kocher forceps, to hold securely superior thyroid pedicle vessels, hold retracting cut ends of vessels in tough fibrous tissue, hold ribs during rib resection, to cause artificial rupture of gestational membrane. हमारा जो कोचर फोर्सेप होता है इसको हम जब मदर का जो एमनियोटिक फ्लूइड वाली मेम्ब्रेन होती है उसे हम रप्चर करने के लिए यूज़ करते हैं। रिब रिसेक्शन प्रोसेस में हम रिब्स को होल्ड करने के लिए भी कोचर फोर्सेप का यूज़ करते हैं। उसका अगर कोई थायराइड की सर्जरी हो रही है उस सर्जरी में हम सुपीरियर थायराइड पेडिकल वेसल्स को होल्ड करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। हम पिक्चर में देख सकते हैं हमारा जो कोचर फोर्सेप होता है ये हमारा इसका जो एंडिंग पार्ट होता है वो हमारा टूथ होता है और जो अपर पार्ट होता है वहाँ पे हम देख सकते हैं, हम देख सकते हैं हमारा ये जो पार्ट है, हमारा जो टूथ पार्ट हम देखते हैं जो अपर पार्ट है एकदम टॉप वाला, वो हमारा जो होता है वो हमारा उसमें टूथ प्रेजेंट होते हैं, दो एक साइड पे एक सिंगल एक साइड पे, उसमें हम इजीली होल्ड कर पाते हैं, ठीक है। अगला हम देखते हैं Babcock forceps, used to grasp delicate tissues laser procedure, they are frequently used with intestinal laparotomy procedures. हमारा जो बैबकॉक फोर्सेप होता है इसको हम मेनली ये जो हमारा होता है इसका जो एंडिंग पार्ट होता है हम पिक्चर में देख सकते हैं हमारा वो थोड़ा वाइड होता है, तो इसमें जो डेलिकेट टिश्यूज होते हैं उनको होल्ड करने के लिए लेजर प्रोसीजर्स में मेनली यूज़ करते हैं और इसका हम ज़्यादातर यूज़ इंटेस्टाइनल लेप्रोटॉमी प्रोसीजर्स में करते हैं। हम देख सकते हैं इसका जो अपर पार्ट होता है वो हमारा थोड़ा सा वाइड है, तो ईजिली हम होल्ड कर पाते हैं टिश्यूज़ को, ठीक है। अगला है Bard Parker handle and blade, use together for tissue separation, puncture and cut. हम देख सकते हैं हमारा जो बीपी, ये हमारा इन्हें हम बोलते हैं बीपी हैंडल्स, और वो हमारी डिफरेंट साइज की ब्लेड्स होती हैं। डिफरेंट सर्जिकल प्रोसीजर्स में हम कट लगाने के लिए या पंक्चर करने के लिए टिश्यूज़ को हम यूज़ करते हैं। अगला हमारा आएगा Cheatle forceps, use to remove sterilise instrument from boilers and formalin cabinets. हम इसका यूज़ मेनली जो स्टरलाइज इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको निकालने के लिए यूज़ करते हैं मेनली, ठीक है। अगला हमारा आएगा Deaver's retractor, use to hold back the abdominal wall during abdominal thoracic procedures. हम देख सकते हैं पिक्चर में ये हमारा डेवर्स रिट्रैक्टर होता है, ठीक है। ये इसका जो रिट्रैक्टर पार्ट होता है वो हमारा थोड़ा वाइड कम होता है और हैंडल हमारा स्ट्रांग होता है, जिससे हम एब्डोमिनल मसल्स को होल्ड करने के लिए यूज़ करते हैं मेनली।
अगला हमारा आएगा डोयंस रिट्रैक्टर। हम पेल्विक सर्जरी में मेनली इसका यूज़ करते हैं क्योंकि पेल्विक मसल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, उसको होल्ड करने के लिए वहाँ पे ज़्यादा प्रेशर चाहिए, इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं मेनली। इसका जो होल्डिंग पार्ट होता है वो वाइड होता है, ठीक है। अगला आएगा cat's paw retractor, retraction of skin and tough fascia. हम कैट्स पाव रिट्रैक्टर को मेनली जब स्किन के लेयर्स को होल्ड करना होता है वहाँ पे यूज़ करते हैं, क्योंकि स्किन के लेयर्स कभी कभार छूटने लगती है, तो कैट्स पाव रिट्रैक्टर जो होता है इसमें हम देख सकते हैं जैसे कि बिल्ली के पंजे होते हैं उस तरीके से इसका आउटलुक होता है रिट्रैक्टर पार्ट का, ठीक है। अगला आएगा Langenbeck retractor. In operation involving a lot of dissection in superficial muscle pain which requires retraction. मतलब कि जब किसी इंडिविजुअल को बहुत ज़्यादा सुपरफिशियल मसल पेन हो रहा है वहाँ पे हम जो यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं लैंगन बैक रिट्रैक्टर। इसका जो अपर पार्ट होता है वो बहुत कम वाइड होता है। हमारा जो डोयंस रिट्रैक्टर था उसका रिट्रैक्टर पार्ट वाइड होता था, लेकिन इसका शैलो होता है। अगला हमारा आएगा Mayo's towel clip. Fix drapes in a manner to expose operative field only. Also use to fix tubings and cautery wire to drapes in a way that don't fall. हम देख सकते हैं हमारा जो इसका जो अपर पार्ट होता है, वर्किंग पार्ट होता है मायोस टावल क्लिप का, वो एकदम पॉइंटेड पार्ट होता है जिसको हम होल्ड करने के लिए यूज़ करते हैं। ऑपरेटिव पार्ट को एक्सपोज करने की सब चीज़ों के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अगला हमारा आएगा Morris double ended retractor. To retract strong structures like abdominal wall muscles and it gives wider space to work. हमारा जो मॉरिस डबल एंडेड रिट्रैक्टर होता है, ये हमारा अगर हमें दोनों साइड से मसल्स को रिट्रैक्ट करना है तो ऐसे हमें दोनों साइड पे एक एक इंडिविजुअल चाहिए रिट्रैक्टर को होल्ड करने के लिए, लेकिन अगर इसका हम यूज़ करते हैं तो हम एक ही टाइम पे दोनों तरफ की मसल्स को एक्सपेंड कर पाएंगे और इजीली हम अपना वर्क कंडक्ट कर सकते हैं। हमें एक ही, हमें किसी भी इंडिविजुअल की जरूरत नहीं पड़ेगी जो उस रिट्रैक्टर को होल्ड करे, इसको हम अपने आप ही वहाँ पे मसल्स को रिट्रैक्ट करके फिक्स कर देंगे रिट्रैक्टर को, ताकि हम इजीली अपना वर्क कंडक्ट कर सकते हैं। अगला आएगा mosquito artery forceps. As a haemostat holding cut edges to open up abscess, hold free ends of the suture, hold cut ends of the sutures, breaking loculi etcetera. ये हम मॉस्किटो आर्टरी फोर्सेप, मॉस्किटो इसे हम बोलते हैं क्योंकि ये बहुत छोटा साइज में होता है और इसका जो अपर पार्ट होता है वो हमारा टूथ होता है, ठीक है। इसका हम मेनली यूज पार्ट जो कट एजेस होते हैं उनको होल्ड करने के लिए, एब्सेस को ओपन करने के लिए, कट करने के लिए, एजेस को हम सूचर्स को होल्ड करने के लिए और उनको कट करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। आज का सेशन हम यहीं पे एंड करते हैं। Thank you.